हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं। यहाँ से बेस फैलेंजेस से आप फिंगर्स की थिकनेस को जज कर सकते हैं। थिक फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहेगा। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं लगभग सभी फिंगर्स के ऊपर नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। अगर हम इनकी फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो आप देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी अच्छी लेंथ में है। इनकी बृहस्पति फिंगर यानी गुरु फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी नॉलेज गेन करते हैं। थोड़ी आध्यात्मिक टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। ऐसे नेटिव जिनकी बृहस्पति फिंगर स्ट्रांग होती है, दूसरों को गाइड करने वाले होते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में, अध्यात्म के क्षेत्र में काफ़ी अच्छी पहचान बना पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे बहुत अच्छी लंबाई में और काफ़ी अच्छी थिकनेस में शनि फिंगर यहाँ पर नजर आ रही है। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना नेटिव को मेहनती नेचर का बनाता है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं।
सूर्य फिंगर की बात की जाए तो आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर की जो लंबाई है आपको यहाँ पर तर्जनी से हल्की सी अधिक नजर आएगी। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को एक अच्छा सोशल सर्कल देता है। ऐसे व्यक्ति काफी क्रिएटिव नेचर के होते हैं, बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। सूर्य फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में कई बार रिस्क ले लेते हैं, कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे नेटिव को रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने जीवन में अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीजों की तरफ भी नेटिव का रुझान आपको देखने को मिलेगा। अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर हल्की सी लो सेट नजर आ रही है। फिंगर्स के बिल्कुल नीचे अगर एक लाइन ड्रॉ की जाए तो आपको यह रेखा कुछ इस तरह से बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, शनि फिंगर और सूर्य की फिंगर तीनों की तीनों काफी हाई सेट हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर आपको थोड़ा सा नीचे से शुरू होती हुई लो सेट नजर आएगी। इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई टाइप की नेचर दे सकता है, लेकिन यह फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स और नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी बेहतर रहता है। ऐसे व्यक्ति की पूर्वानुमान लगाने की क्षमता भी काफी स्ट्रांग होती है। अगर माउंट्स की बात की जाए तो आप यहां पर देख पाएंगे इनका जो यह वाला एरिया यानी गुरु पर्वत का माउंट है काफी अच्छा है। गुरु पर्वत काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है। उभरा हुआ गुरु पर्वत होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी ज्ञानवान होगा। ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी होते हैं, दूसरों को गाइड करने वाले, दूसरों को शिक्षित करने वाले होते हैं। इसी वजह से शिक्षा के क्षेत्र में भी काफी अच्छी प्रोग्रेस के चांसेस रहते हैं। इन लोगों का बृहस्पति स्ट्रांग होता है। ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद समाज में काफी अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी पाने लगते हैं। शनि का जो माउंट है इनका यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं शनि पर्वत हल्का सा दबा हुआ और शनि रेखा भी यहाँ पर हल्की सी ब्रेक के साथ, ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ रही है। आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ तक ये रेखा कंप्लीट है। आगे यह इस तरह से ओवरलैपिंग के साथ थोड़ी सी हल्की होती हुई इस तरह की फॉर्मेशन माउंट की होना और शनि रेखा में ब्रेक होना जीवन में कुछ ना कुछ अप्स एंड डाउन्स देते हैं।
मिडिल एज में पहुंचकर आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह की ओवरलैपिंग लगभग 34 और 35 के आसपास की एज में थोड़े उतार चढ़ाव जीवन में देगी और इस माउंट का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। लगभग 36 की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की के चांसेस रहेंगे, क्योंकि 36 की एज के बाद यह रेखा बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी ब्रेक आगे नजर नहीं आ रही। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो शनि की भांति सूर्य का माउंट भी यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है और सूर्य माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि जीवन में यश की कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता। यहाँ पर एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है जिसमें एक रेखा थोड़ी सी हल्की है, लेकिन यह ट्रायंगल लगभग बनता हुआ, अगर यह ऊपर वाली रेखा और स्ट्रेंथ में आ जाती है तो यह कंप्लीट ट्रायंगल बनेगा और सूर्य पर्वत पर ट्रायंगल का बनना नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से भी अच्छे लाभ दिलवा सकता है। इनका मरकरी माउंट भले ही हल्का सा लो सेट है, लेकिन यह एरिया आपको काफी उठा हुआ भी नजर आएगा। यहाँ पर कुछ हल्की इस तरह की छोटी-छोटी खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं जिनकी वजह से नेटिव की हीलिंग कैपेबिलिटीज काफी स्ट्रांग होती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के माध्यम से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति की स्ट्रांग रहती है। हार्ट लाइन की बात की जाए तो आप देख पाएँगे यहाँ पर एक ट्राइडेंट का साइन बनाती हुई आपको हार्ट लाइन नजर आएगी। कुछ इस तरह से एक त्रिशूल नुमा आकृति हार्ट लाइन के अंत में बनती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह हथेली पर बनना बहुत ही भाग्यशाली माना जाता है। ऐसे व्यक्ति अगर भगवान शिव की भक्ति करें तो जीवन में बहुत तरक्की पा लेते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ पर इस तरह का त्रिशूल का चिन्ह हो, अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें तो बहुत अच्छी तरक्की जरूर मिलती है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, चीटिंग या फ्रॉड के जरिए धन कमाने की जीवन में कोशिश करे तो बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और तरक्की रुक सकती है। ओवरऑल काफ़ी अच्छी हार्ट की लाइन, यहाँ पर कोई मेजर इशू नहीं है, लेकिन कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेज आपको यहाँ पर नजर आएँगी जिसकी वजह से लेटर एज में चलकर कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना ऐसे नेटिव को करना पड़ सकता है। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएँगे माइंड लाइन यहाँ पर हल्का सा झुकाव लिए हुए नीचे चंद्र पर्वत की तरफ झुकती हुई नजर आ रही है। यहाँ से यह रेखा आपको कुछ इस तरह से नीचे का रुख लेती नजर आएगी और यहाँ पर एक और ब्रांच निकलकर एक बहुत अच्छा फोर्क बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह का फोर्क का साइन बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी क्रिएटिव नेचर का होगा। चंद्र पर्वत की तरफ इस रेखा का झुकना नेटिव को ओवर इमेजिनेशंस देता है, लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर लेता है, अपनी कल्पनाओं को सही से इस्तेमाल कर ले, तो एक बहुत अच्छा राइटर या बहुत अच्छा आर्टिस्ट भी बन सकता है। ऐसा साइन नेटिव को काफी अच्छी क्रिएटिविटी भी देता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यह फोर्क का चिन्ह हो, कोई भी क्रिएटिव काम अपने जीवन में ना करे, तो यही जो फोर्क का साइन है नेटिव को ओवर थिंकिंग की वजह से कुछ ना कुछ एंग्जाइटी और स्ट्रेस जैसी समस्याएं भी दे सकता है। इसलिए जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा मैं यही सजेस्ट करता हूं कि कुछ ना कुछ क्रिएटिव काम अपने जीवन में जरूर करते रहें, ताकि यह साइन आपको परेशानियां देने की बजाय आपको बहुत अच्छी तरक्की की तरफ लेकर जाए। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो जीवन रेखा काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। जीवन रेखा का इस तरह से अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लंबी रहेगी। ऐसे व्यक्ति लगभग 75 से लेकर 80 तक की लाइफ को एंजॉय करते हैं। जीवन रेखा के लास्ट में चलकर आपको एक फिश का चिन्ह यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह की रेखाओं से आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर बहुत ही हल्की रेखाएं हैं, लेकिन यह एक कंप्लीट फिश नुमा चिन्ह आपको इस एरिया में बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का साइन यहाँ पर यह बन रहा है। इस एरिया को केतु माउंट कहते हैं, केतु पर्वत कहा जाता है। और यहाँ पर अगर ऐसा फिश का सिंबल बन जाए तो जीवन में कई बार अचानक धन का लाभ होने की संभावनाएं बनती हैं। ऐसा साइन होने से नेटिव को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के माध्यम से या इनहेरिटेंस यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के माध्यम से भी धन की प्राप्ति होने के योग जीवन में कई बार बनते हैं। ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार आकस्मिक धन जरूर मिलता है। अगर इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे शुक्र पर्वत का जो एरिया है काफी उठा हुआ है, काफी उभरा हुआ है। वीनस का माउंट अगर किसी व्यक्ति का इस तरह से उभरा हुआ नजर आए तो यह एक बहुत ही पॉजिटिव संकेत होता है। उभरा हुआ शुक्र पर्वत जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय कर पाता है।
इनका अंगूठा अगर देखा जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट है और काफ़ी अच्छी थिकनेस और लंबाई में नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से नेटिव की लॉजिकल पावर काफ़ी अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति की विल पावर भी काफ़ी स्ट्रांग होती है। अगर इनके मंगल एरिया को देखा जाए तो यह माउंट भी आपको उभरा हुआ यानी उठा हुआ नजर आएगा। इसको इनर मार्स कहते हैं, जिसकी वजह से नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना भरपूर रहता है। उठा हुआ मंगल पर्वत नेटिव को जीवन में काफ़ी अच्छी अचल संपत्ति यानी ज़मीन जायदाद का सुख भी देता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी खरीद पाने में और बना पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत को देखें तो आप देख सकते हैं जो चंद्र पर्वत का एरिया है, यहाँ पर इस पर हमें बहुत सारी रेखाएँ नज़र आ रही हैं और चंद्र पर्वत के ऊपर काफ़ी सारी रेखाओं का होना नेटिव को काफ़ी ट्रैवल देता है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की छोटी-छोटी रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं जितनी अधिक मात्रा में होती हैं उतनी ज़्यादा यात्राएं जीवन में करनी पड़ती हैं। ऐसे व्यक्ति को जीवन में लॉन्ग डिस्टेंस और शॉर्ट डिस्टेंस दोनों तरह की यात्राएं करने का सुख मिलता है। लेकिन इस पर्वत के ऊपर यानी चंद्र पर्वत के ऊपर अगर ऐसी काफ़ी सारी रेखाएं हों और दूसरा अगर मस्तिष्क रेखा भी इस तरह से झुककर चंद्र पर्वत के ऊपर आ जाए तो यह नेटिव को काफ़ी सारी एंग्जाइटी और बेचैनी जैसी समस्याएं, ओवर थिंकिंग की समस्याएं भी दे सकती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।